हेलो दर्शकों, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel Jungle Remedies में, जहां पर हम आपको एक से एक बेहतरीन बढ़िया जानकारियां देते रहते हैं। तो अगर आपको सभी प्रकार के जड़ी बूटियों की जानकारियां चाहिए और उनके पहचान और फ़ायदे के बारे में जानना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं। दोस्तों, आयुर्वेद ने हमें बहुत से जड़ी बूटियाँ दी हैं जो बहुत ही कारगर होती हैं और उनका बड़ा उपयोग होता है और वर्षों से उनको अनेक रोगों को दूर करने के लिए प्रयोग में लाया जाता रहा है। ऐसी ही एक दुर्लभ होती जा रही औषधीय पेड़ Hingot है। इसको अलग अलग भाषाओं में अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग नामों से जाना जाता है। सामान्यतः इसको Hingot, हिंगोटा, हिंगून, hingol, इंगुड़ी, अंगार वृक्ष, तपस वृक्ष, दीर्घकंटक, tapasdrum, यूनानी भाषा में इसको hangool, hingan, हिंदी में इसको कांटेदार पेड़, sop berry का पेड़, registan ka khazur, मिस्र का बालसाम आदि कहा जाता है। इंग्लिश में इसको desert date कहा जाता है। इसका जो वानस्पतिक नाम है वो Balanties aegyptica है और ये जाइगोफाइलेसिया कुल का पौधा है। मूल रूप से ये रेगिस्तानी इलाकों, अफ्रीका एवं एशिया के सूखे क्षेत्रों में पाया जाता है। भारत में गुजरात, एमपी, राजस्थान, हरियाणा, पंजाब और साउथ इंडिया में ज़्यादातर पाया जाता है। इसमें प्रचुर मात्रा में कार्बोहाइड्रेट, विटामिन, मिनरल, प्रोटीन पाया जाता है। ये कोलेस्ट्रॉल को घटाता है। इसका प्रयोग खांसी, दमा, मासिक धर्म, शारीरिक कमजोरी, माताओं के दूध बढ़ाने, पेट दर्द, दांतों की सड़न, घेंगा आदि रोगों में इसका बहुत प्रयोग किया जाता है। इनको दूर करने वाला माना गया है इसको। इसकी जो छाल होती है वो टॉन्सिल, नज़ला, कब्ज को दूर करती है। सूखा रोग, खांसी रोग, फेफड़ा का संक्रमण, स्किन प्रॉब्लम और विषरोधक होता है। इसमें anti cancer, antioxidant, anti microbial, antiviral, मूत्रल, घाव भरने वाला, anti diabetic, hepatoprotective, anti inflammatory गुण पाए जाते हैं। Hingot का वृक्ष कांटेदार होता है। इसकी जो पत्तियां होती हैं वो शीशम के पत्तों की तरह होती हैं। ये देखिए, इसकी जो पत्तियां होती हैं ज़्यादा बड़ी नहीं होती, शीशम के पत्तों की तरह होती हैं और ये बड़ा सुनहरा वृक्ष होता है। इस पर बड़े बड़े कांटे होते हैं। इस पर अभी फल लगे हुए हैं। इसके जो फल होते हैं वो गोलाकार अंडाकार होते हैं और कच्ची अवस्था में ये बिल्कुल हरे होते हैं एवं पकने के बाद ये देखिए जो पके हुए फल हैं ये बिल्कुल भूरे रंग के हो जाते हैं, बड़े चमकदार होते हैं। इनके जो ऊपर का खोल होता है बड़ा कठोर होता है। ये नारियल की तरह कठोर होता है जिसमें बादाम के जैसी गिरी निकलती है फोड़ने पर, जिसका स्वाद थोड़ा तीखा सा होता है, कड़वा सा होता है। इसके जो पेड़ होते हैं वो 30 से 35 फुट के हो जाते हैं। आमतौर पर ये 15 से 25 साल के जब हो जाते हैं तब ये भरपूर फल देते हैं, लेकिन थोड़ी मात्रा में फल ये पाँच या सात साल की उम्र में भी देना शुरू कर देते हैं और ये रेगिस्तानी इलाकों में ही ज़्यादा देखने को मिलते हैं। इसका जो फल होता है वो स्वाद में कटु, उष्ण, वर्णरोधी, कफ शामक, वात शामक, जीवाणुरोधी, जवरनाशक, अस्थमा रोधी होता है। इसकी जो जड़ होती है वो मलेरिया रोधी होती है। इसके वैसे तो बहुत से प्रयोग हैं, लेकिन मैं आपको बहुत ही कारगर और ख़ास प्रयोग बताता हूँ। वैसे तो इसके बहुत से प्रयोग हैं और वैज्ञानिक शोधों में इसके बहुत से गुण पाए गए हैं। इसमें बहुत से रोगों को ठीक करने की ताकत पाई गई है। जलने पर आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। फल को पीसकर लेप बनाकर उसमें थोड़ा शहद मिक्स करके आप लगाते हैं तो आपके जो जलने की जो जलन होती है वो बिल्कुल ठीक हो जाती है और निशान भी नहीं पड़ता। इसकी गुठली का तेल भी मिलता है, अगर वो तेल मिल जाए तो उसको लगाने से भी आपके जलन और निशान मिट जाते हैं। दूसरा प्रयोग है इसमें नेत्र रोगों में अगर आपको आँखों में पानी बहता है और नेत्र लालिमा हो गई है तो आँखों में पानी आने पर इसमें जो इसका गूदा होता है उसको पीस कर सूरमे की भांति अगर आप लगाते हैं आँखों में तो पलकों पर सुरमे की भांति लगाते हैं तो आपके जो नेत्र रोग हैं पानी आना बिल्कुल बंद हो जाएगा और नेत्र लालिमा दूर हो जाती है। लेकिन इसको आँखों में नहीं लगाना है, सिर्फ काजल की तरह नेत्र में लगाना। अगला प्रयोग आप जिनको गले के रोग हो गए हैं, गले में सूजन हो गई है या टॉन्सिल हो गए हैं, उसमें भी आप इसके जो फल की गिरी होती है उसको खाते हैं, उसको थोड़े गर्म पानी के साथ खाते हैं तो आपका जो गले की खारिश या गले की सूजन बहुत जल्दी ठीक होती है। बवासीर की समस्या में अगर आपको कैसी भी बवासीर हो, चाहे इसके फल को रात में पानी में भिगोकर सुबह एक लौंग मिलाकर उसमें दोनों को मिक्स करके पीस कर उसमें थोड़ी सी शक्कर मिलाकर अगर आप प्रयोग करते हैं कुछ दिन तो आपकी बवासीर जड़ से ख़त्म हो जाती है। खांसी चाहे कैसी भी हो, उसमें गिरी को पीस कर इसका जो फल की गिरी होती है उसको निकाल कर उसको पीस कर चीनी या खांड मिक्स करके खाने से खांसी की जो समस्या बिल्कुल ख़त्म हो जाती है, कफ पतला होकर बाहर निकल जाता है। त्वचा रोग में जिनको त्वचा की कोई भी समस्या है उसके जो फल के गूदों को पीस कर पानी में पीस कर लेप करने से मुहासे या कैसी भी जो भी समस्या है वो ठीक हो जाती है। जिनको फैटी लीवर की समस्या है उसमें फल के सेवन से जो फैटी लीवर है उसकी समस्या बिल्कुल ठीक हो जाती है। लीवर रोगों को ठीक करता है ये। कब्ज़ की समस्या में हिंगोटे का फल जो होता है वो बड़ा गुणकारी होता है, रामबाण औषधि है ये कब्ज़ की। उसमें इसको दही के साथ मिक्स करके लेने से कब्ज़ की समस्या बिल्कुल ठीक हो जाती है और जो आपका जमा हुआ मल है वो बाहर निकल जाता है। डायबिटीज़ की समस्या में भी ये बहुत काम लिया जाता है। ये एंटी डायबिटिक गुण इसमें बहुतायत में पाए जाते हैं। इसके प्रयोग से ब्लड शुगर कंट्रोल होती है। तो इसका जो फल होता है उसकी गिरी को आप प्रयोग करते हैं लगातार तो थोड़ी मात्रा में तो डायबिटीज़ की समस्या धीरे धीरे कंट्रोल हो जाती है। क्योंकि ये मूत्रल गुण भी इसमें पाए जाते हैं तो इसलिए इसका जो फल होता है उसको प्रयोग करने से जो पथरी की जो समस्या होती है वो भी बड़ी जल्दी ठीक होती है। चोट या घाव की समस्या में ये भी बहुत कारगर पाया गया है। इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं। तो इसका जो फल का जो गुद्दा होता है उसको पीस कर अगर आप लेप करते हैं या छाल का जो पेस्ट बनाकर आप लेप करते हैं, पानी के साथ लेप बनाकर लेप करते हैं तो चोट या घाव को बड़ी जल्दी ठीक करता है और बैक्टीरियाज को मारता है ये। सिफिलिस या गोनोरिया या एड्स रोग में भी ये बहुत इफ़ेक्टिव देखा गया है। यद्यपि इन रोगों की कोई अभी दवाई नहीं आई, लेकिन आयुर्वेद में इनको कंट्रोल करने के बहुत से नुस्खे हैं। उनमें से Hingot का वृक्ष भी ये देखा गया है कि एड्स तक की बीमारी में भी ये जो शोधों में देखा गया है कि इसमें ये एंटी वायरल जो गुण होते हैं, उसका छाल का जो काढ़ा होता है लगातार पचास एम एल दो महीने लेने से इन बीमारियों पर रोक लगती है, इनमें कमी देखने को मिलती है। अगला जो प्रयोग है इसका वो मच्छर मारने के लिए भी किया जाता है। कुछ लोग इसका जो छाल का जो अर्क बनाकर छिड़क छिड़काव करते हैं तो मच्छरों को रोकने के लिए भी बहुत ही कारगर देखा गया है। मच्छर इसके छिड़काव करने से दूर भाग जाते हैं, मर जाते हैं और उनके जो पनपने की जो प्रक्रिया होती है वो बंद हो जाती है। इसके प्रयोग से कैंसर जैसी घातक बीमारी का उपचार भी संभव है। इसके फल में एंटी कैंसर गुण पाए जाते हैं। इसका जो फल का लगातार अगर थोड़ी मात्रा में सेवन किया जाए मिश्री मिक्स करके, जो कैंसर के सेल्स होते हैं उनको बढ़ने से रोकता है और इस बीमारी पर रोक लगाता है। दांत खाज खुजली जिनको है उसमें इसके पत्तों को कूट कर इसका लेप बनाकर लगाने से दांत खाज खुजली बिल्कुल दूर हो जाती है, क्योंकि इसमें दांत खाज खुजली को दूर करने की गुण होते हैं। आंतों के कीड़े जिनको हो गए हैं उसमें बाजरे का जो दलिया बनाकर उसमें फलों की जो गिरी होती है थोड़ी मात्रा में उसको कूट कर इसको उसमें मिलाकर मिक्स करके खाने से आंतों के कीड़े मर जाते हैं और बाहर निकल जाते हैं। पेट दर्द के लिए भी बहुत अच्छा उपाय है। फल को शक्कर मिलाकर खाने से भी पेट दर्द की समस्या बहुत जल्दी ठीक होती है, या इसके जड़ का अर्क दस एम एल पीने से भी पेट दर्द में बहुत फ़ायदा करता है।
मलेरिया में भी इसकी जो जड़ का काढ़ा बनाकर पीने से मलेरिया रोग में भी देखा गया है कि ये बहुत फ़ायदा करता है। पीलिया रोग जिनको हो गया उसमें भी इसकी जड़ का काढ़ा अगर आप 10 एम एल पाँच या सात दिन पीते हैं तो पीलिया रोग में भी बहुत फ़ायदा करता है। जिनको पेट के कीड़े हो गए हैं उसमें इसकी जो गिरी होती है उसमें गुड़ के साथ अगर आप इसको खाली पेट खाते हैं कुछ दिन तो आपके जो पेट के कीड़े हैं वो बहुत जल्दी मरकर बाहर आ जाते हैं। अस्थमा रोग में भी ये बहुत कारगर देखा गया है। इसकी जो फल होता है उसकी गिरी का चूर्ण 10 ग्राम पानी के साथ, एक गिलास पानी के साथ अगर आप 15 दिन तक लेते हैं तो आपके अस्थमा रोग की जो समस्या है उसमें ये बहुत फ़ायदा करता है। कफ आपका जो पतला होकर बाहर निकल जाता है। इसका गर्भ निरोधक के रूप में भी लोग प्रयोग करते हैं। अनचाहे गर्भ से अगर आप बचना चाहते हैं तो आप इसके जो पत्तों का रस होता है उसमें पीपर सुपारी मिलाकर पीस कर एक सप्ताह तक अगर आप प्रयोग करते हैं तो अनचाहा गर्भ आपको नहीं ठहरता है। और इसके फलों को पीसकर योनि में मासिक धर्म से निवृत्त होकर अगर आप इसका लेप करते हैं इसके फलों को पीसकर तो अनचाहे गर्भ से आप छुटकारा पा सकते हैं। लेकिन इसका दो तीन दिन ही आप लेप का प्रयोग करें, क्योंकि अगर आप ज़्यादा दिन इसका इस्तेमाल करते हैं तो आपको जो शुक्राणु होते हैं वो फ्रीज हो सकते हैं, तो ज़्यादा इसका प्रयोग लेप का प्रयोग ना करें। और इसका जो चूर्ण होता है वो एक से चार ग्राम तक ही लें और इसका काढ़ा दस एम एल तक ही आप प्रयोग करें। ज़्यादा मात्रा में कोई भी चीज़ अगर आप लेते हैं तो वो नुकसान करती है। इसमें दस्त लगाने के गुण होते हैं। अगर आप ज़्यादा मात्रा में इसका प्रयोग करते हैं तो दस्त लगा सकता ही है। अगर आपको कब्ज हो गई है तो आप इसका प्रयोग करते हैं तो भी ज़्यादा मात्रा में ना करें, क्योंकि इससे दस्त लग सकते हैं ज़्यादा मात्रा में। गर्भ निरोधक के लिए भी इसका बहुत ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, क्योंकि इससे आपके जो शुक्राणु होते हैं वो फ्रीज हो जाएंगे। तो थोड़ा सा ध्यान करके आप इसका प्रयोग करते हैं तो बहुत बढ़िया औषधीय पेड़ है और इसका वर्षों से ही आयुर्वेद में प्रयोग होता है और भी इसके बहुत ज़्यादा प्रयोग हैं। कभी आपको फिर किसी वीडियो में बताएंगे। अगर आपको मेरी जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और चैनल पर नए हों तो सभी प्रकार की जानकारी पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो मिलते हैं दोस्तों किसी नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, नमस्कार।